संकल्प से संघर्ष, संघर्ष से संगठन, संगठन से सत्ता और सत्ता से लोकतांत्रिक व्यवस्था की सर्वोच्च सत्ता तक का अनवरत सफर यूं ही तय नहीं हो जाता। हम जब प्रधानमंत्री मोदी के सार्वजनिक जीवन को इस कसौटी पर कसते हैं तो ये स्पष्ट हो जाता है कि यूं ही नहीं कोई नरेंद्र मोदी बन जाता है।
होशियार खबरदार, क्योंकि चाटुकारिता की एक टोली पूरी तरीके से चाटुगिरी में लग चुकी है और एक पार्टी के नेता को इतना बड़ा बना दिया है, इतना बड़ा कि भगवान का कद इनके सामने छोटा लगने लगेगा, क्योंकि ये इस तरीके से ही प्रेजेंट कर रही है। भगवान, गॉड, अल्लाह, हर कद को ये छोटा कर रही है एक आदमी के लिए, एक नेता के लिए। ऐसा बता रही है जैसे इनसे पहले कोई नेता न था, न है और न रहेगा। इसे कहते हैं दोस्तों चाटुकारिता में लीन होना, भक्ति में लीन होना। एक होता है कि साधु संत जो है वो भक्ति में लीन हो जाते हैं, भगवान के सामने समक्ष हो जाते हैं कि आपके सिवा कोई नहीं। लेकिन यहाँ पर पत्रकारिता में एक पार्टी के सिवा, एक पार्टी के नेता के सिवा कोई नहीं, इन पत्रकार कम दलालों को नजर आ रहा है। ये वीडियो दोस्तों सोशल मीडिया पर फैल रहा है और लोग पूछ रहे हैं कि आखिर नैनो वाली आंटी जो चिप लगा रही थी 2000 के नोट में, वो इस कदर लीन हो चुकी है चाटुकारिता में कि इनकी जो है नस नस से सिर्फ चाटुकारिता ही प्रकट हो रहा है। इसे पत्रकार कहा जा सकता है दोस्तों? जरा आप इस वीडियो को सुनिए।
संकल्प से संघर्ष, संघर्ष से संगठन, संगठन से सत्ता और सत्ता से लोकतांत्रिक व्यवस्था की सर्वोच्च सत्ता तक का अनवरत सफर यूं ही तय नहीं हो जाता। तब हम जब प्रधानमंत्री मोदी के सार्वजनिक जीवन को इस कसौटी पर कसते हैं तो ये स्पष्ट हो जाता है कि यूं ही नहीं कोई नरेंद्र मोदी बन जाता है।
सुना दोस्तों, कैसे एक पार्टी के नेता को महान बना रही है, कैसे प्रधानमंत्री मोदी को महान बना रही है। और Aaj Tak लिख रहा है कि यूं ही नहीं कोई नरेंद्र मोदी बन जाता, प्रयास भागीरथ से जारी है विजय रथ। ये खबर जो है Aaj Tak पर श्वेता सिंह जो है वो पढ़ती हुई और बताती हुई लोगों को नजर आ रही है कि कैसे जो है प्रधानमंत्री का कद रुतबा जो है इतिहास में लिखाने वाला है। आज नहीं, 100 साल बाद भी अगर आप नरेंद्र मोदी की गाथा सुनेंगे तो इस तरीके से नरेंद्र मोदी की गाथा लिखी जाएगी। ये गोदी चैनल की पत्तलकार बता रही हैं, जो नोट में चिप डालकर बता रही थी कि तुरंत ट्रैक हो जाएगा कि 2000 के नोट में चिप कहाँ है। इस तरीके की भक्ति 2024 में अभी वक्त है, लेकिन 2024 की तैयारी BJP बाद में करेगी। इन गोदी मीडियाओं को लगा दिया गया है कि कैसे पेड प्रमोशन जो होता है, कैसे स्क्रिप्ट आता है लिखकर, यहाँ पर साफ-साफ तौर पर नजर आ रहा है। इस वीडियो को दोस्तों संदीप सिंह जो है वो ट्वीट कर रहे हैं।
और लिख रहे हैं कि ये पत्रकारिता है या भक्ति? बताइए मैडम कि ये क्या वाकई पत्रकारिता कर रही है या भक्ति में लीन है? सिर्फ भक्ति गीत गाती हुई नजर आ रही हैं। आगे नो राइड नो स्टोरी नाम का पेज है और ये ट्वीट करते हुए लिख रहा है इसी वीडियो को, new law in journalism, new law लिखा गया है जर्नलिज्म में इनकी तरफ से कि कैसे जो है भक्ति और चाटुकारिता में हर स्तर पार कर देना चाहिए। आरटीआई न्यूज़ भी इस खबर को ट्वीट करते हुए लिख रहा है कि सही कहा आपने, यूं ही कोई नहीं बन जाता मोदी, गजब क्या पत्रकारिता है, कभी एसी रूम से बाहर निकलकर ग्राउंड रिपोर्टिंग कर लिया कीजिए, तमाम मुद्दे हैं यशगान के अलावा, आप सिर्फ यशगान कर रही हैं, जरा बाहर तो निकलिए एसी वाले कमरे से, फिर पता चलेगा कि यशगान जो है वो किस तरीके का है, क्या आप बोल रही हैं और जनता इससे कितनी सहमत है, जनता कितना इसको इससे इत्तेफाक रखती है। आगे एक यूजर है एहतेशाम रिहान, वो ट्वीट करते हुए लिख रहे हैं कि आपको सवाल पूछना था कि हर साल दो करोड़ रोजगार का क्या हुआ, किसान की आयु दोगुनी होनी थी उसका क्या हुआ, गैस सिलेंडर जो है वो कितने में मिल रहा है, डीजल पेट्रोल कितने का मिल रहा है, अब कितने का मिल रहा है, वो तो बात की बात है, क्या हुआ, बहुत हुई महंगाई की मार वाला नारा, ये सब पूछ लेती तो समझ में आता कि आप पत्रकारिता कर रही हैं, लेकिन आपने तो यहाँ पर एक अलग लेवल की चाटुकारिता करनी शुरू कर दी है। शोभित अवस्थी लिखते हैं ये न्यूज़ चैनल है, क्या शानदार पत्रकारिता हो रही है, जूतियां चाट रहे हैं सत्ता की, मूल मंत्र ही भूल गए हैं पत्रकारिता की कि मूल मंत्र क्या है पत्रकारिता की, इस तरीके से जो है ये चाटुकारिता में लीन है। रिविलियन नाम का एक पेज है, वो लिख रहा है कि न्यूज़ है या एडवर्टाइजमेंट, ये सवाल पूछ रहा है कि आप न्यूज़ भूल रही हैं या एडवर्टाइजमेंट कर रही हैं किसी पार्टी का। इसी तरीके का एडवर्टाइजमेंट होता है ना दोस्तों कि आप किसी प्रोडक्ट को अच्छा अच्छा बताते हैं तो ये एडवर्टाइजमेंट की कैटेगरी में आता है, लेकिन यहाँ पर पत्रकारिता के साथ साथ एडवर्टाइजमेंट भी हो रहा है और बताया जा रहा है एक नेता को कैसे महान कर दिया गया है। से, आगे सा, सा, सा वाइट नाम का एक पेज है, वो लिख रहा है बिल्कुल इसके लिए चाहिए बहुत बड़ा कुरफाती सांप्रदायिक दिमाग, झूठ बोलना, नौटंकी करना, मगरमच्छ आंसू बहाना, बहरूपिया बनने की कला, बड़ी तबीयत और आत्मविश्वास से जुमला ठोकना, ठोकने का हुनर और एक अदद तड़ीपार। कोई मोदी बन सकता है, फिर वो कितना भी बड़ा रवि किशन, मनोज और तिवारी संबित पात्रा हो। तो ये इनको इन सबसे जो है मर्ज कर रहे हैं कि झूठ बोलने के लिए आपके पास हिम्मत होनी चाहिए और तभी बन जाते हैं एक नेता। हिमांशु सौरभ लिखते हैं कि ऐसे को ही कहते हैं चरण चाट तिलचट्टे। I am just asking Shweta Singh Aaj Tak, इनको टैग कर दिया है कि आप चरण चाट तिलचट्टी हैं, कि आप कैसे चरण को चाट रही हैं।
सिया राम होता एक पेज है, वो लिख रहा है कि इज दिस न्यूज़, क्या ये न्यूज़ है या फिर पेड प्रमोशन है या कोई फैन मोमेंट है जो आप बता रही हैं। एक फैन मोमेंट जो है वो इस तरीके की बातें कर सकता है, लेकिन पत्रकार की जुबान से ऐसी बातें कभी नहीं निकल सकती। रोहित पाठक लिखते हैं, I mean how dare someone call them Godi media, such honest reporting. कैसे जो है Godi Media का नाम पड़ा है और इनकी पत्रकारिता जो ईमानदारी वाली होती है उसको देख ले लोग तो समझ में आ जाएगा कि ये लोग क्या कर रहे हैं, कैसे चरण चाट रहे हैं। आगे एक और यूज़र हैं मोहम्मद हनीफ, वो ट्वीट करते हुए लिख रहे हैं कि वॉलेट पेपर से वोटिंग हो तो पता चल जाएगा कि कौन कितने पानी में है। अगर आप लोग चाटुकारिता छोड़कर सही पत्रकारिता करेंगे तो बहुत अच्छा होगा, लेकिन फिलहाल यहाँ पर चाटुकारिता ही आप कर रही हैं, आपसे उम्मीद नहीं किया जा सकता। भारत जोड़ो यात्रा वो लिख रहे हैं पेज से कि लगी चाटने श्वेता सिंह। आगे प्रताप सोलंकी हैं, वो लिख रहे हैं कि वाह आपकी भक्ति अपरंपार है, लगता है इस भक्ति का आपको अच्छा फल मिलेगा, इसलिए आपने ये भक्ति शुरू की है। कमलेश जो है वो लिख रहे हैं, वाह मेरे देश की मीडिया, वाह लोकतंत्र का चौथा स्तंभ सत्ताधारी पार्टी का पूर्ण रूप से गुलाम बन चुका है। आगे देखिए एक और ट्वीट है अमोल नाम से कि ये वही श्वेता सिंह है जिनको 2000 की नोट में चिप मिली थी और अब इनकी और इनके बिके हुए चैनल की अंधभक्ति तो देखो, सबके सब बिक चुके हैं, क्योंकि अब बचा कुछ नहीं है, सब भक्ति में लीन हो चुके हैं और सबको खरीद लिया है एक पार्टी ने। गांधी गांधी टॉक्स नाम का एक पेज है, वो लिख रहे हैं कि चाटुकारिता में कुछ भी बोलना बकना होता है, जो मुंह में आ जाए बक दो, प्रणनीति क्या होगी भाई, इसके बारे में कुछ नहीं सोचना, बस भक्ति में लीन होते हुए नजर आ जाओ। आगे दिनेश पुनिया लिखते हैं कि कोई बरखुरदार बता सकता है कि इसमें खबर क्या है जो श्वेता सिंह ने किया, जरा आप ही बता दो श्वेता, थोड़ा सा भी लिहाज कर लो मैडम जी, पत्रकारिता का बेड़ा गर्क करके रख दिया है तुम भाजपा प्रवक्ताओं ने। इनको भाजपा प्रवक्ता का क्रेडिट दे दिया गया है कि तुम भाजपा की प्रवक्ता हो, ना कि पत्रकार। अगर पत्रकार होती तो इस तरीके की बात तो बिल्कुल भी नहीं करती जिस तरीके से तुम जो है यहाँ पर गाथा गा रही हो, गाथा सुना रही हो। अगर इतना भगवान के आगे भक्ति में लीन हो जाती तो भगवान खुश हो जाते और कुछ अच्छा फल देते, लेकिन फिलहाल यहाँ पर किसी पार्टी को खुश किया जा रहा है जिससे अच्छा फल मिलने की उम्मीद की जा सकती है, हंड्रेड परसेंट की जा सकती है कि पार्टी इतना बढ़िया खबर देखकर, माफ़ कीजिएगा खबर नहीं, पेड प्रमोशन देखकर, एडवर्टाइजमेंट देखकर, फैन मोमेंट देखकर पार्टी ज़रूर इनाम देगा कि देखिए हमने पत्रकार तो बिठाया है, लेकिन पत्रकार का काम प्रवक्ता वाला हो रहा है और प्रवक्ता वाला भी कम छोड़ दीजिए, यहाँ तो फैन वाला हो रहा है, जैसे एक कोई डाई हार्ट फैन होता है, जिगरा फैन, वो यहाँ पर नज़र आ रहा है इनका कि कैसे वो एकदम जबरिया फैन नज़र आ रही हैं एक पार्टी की और खूब गुणगान करते हुए दिखाई दे रही हैं कि कैसे मोदी मोदी नहीं है, मोदी मोदी ऐसे नहीं बने, फलाना नहीं बने, ढिमकाना नहीं बने, ये तमाम खबरें आजकल लोगों को बताया जा रहा है। अब ये स्तर है दोस्तों पत्रकारिता का कि खबर दिखाने के नाम पर, जनता के मुद्दे दिखाने के नाम पर यहाँ पर सिर्फ एक ही नाम जपा जा रहा है। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया है, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। साथ ही साथ Nation 360 को ज्यादा से ज्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।